हेलो दोस्तों, मैं हूं आपका होस्ट एंड दोस्त निशांत और आपका स्वागत है आपका अपने चैनल Defence Tutor में। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में आपको NDA complete course of chemistry के लेक्चर नंबर 71 को पढ़ने वाले हैं। इससे पहले हमने 70 लेक्चर आपके लिए प्रोवाइड करवा चुके हैं nda chemistry के रिगार्डिंग। यह हमारा नया चैप्टर है chemical bonding. इस चैप्टर में आपको हम सबसे पहले chemical bonding के बारे में बताएंगे कि आखिर chemical bonding क्या होता है, उसका क्या यूजेज है और आपको वैलेंसी के बारे में समझाएंगे। तो दोस्तों, आपसे रिक्वेस्ट है कि इससे पहले वाले अगर हमारे वीडियो आप नहीं देखे हैं तो उसे जाके आप प्लेलिस्ट से देख सकते हैं। आपके लिए हमने छः चैप्टर्स को लगभग हर एक टॉपिक वाइज पूरे कंसेप्ट को कवर किया है। आपके लिए हमने प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस भी दिए हैं सभी चैप्टर्स पे और उनके उससे रिगार्डिंग उससे रिलेटेड आपको हमने प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस के साथ साथ एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस भी दिए हैं सभी चैप्टर्स पे। बहुत सारे एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस दिए हैं कि शायद ये ये क्वेश्चंस आपके आ सकते हैं और जितने क्वेश्चंस आपके हमने बताए हैं वो सभी क्वेश्चंस आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू के रिगार्डिंग बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू को ध्यान में रखकर बनाया गया है। तो एक एक क्वेश्चंस को एक एक वीडियो को वॉच करें, एक एक पूरे वीडियो को वॉच करें। और दोस्तों, आप हमें ज़रूर फीडबैक दें, आप ज़रूर हमें बताएं कि आपको हमारा पढ़ाया हुआ वीडियो कैसा लग रहा है, अच्छा लग रहा है या फिर ख़राब लग रहा है, जैसा भी लग रहा है आप ज़रूर बताएं। और आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपको वीडियो हमारा अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, आपको इस वीडियो में हम सबसे पहले इसमें टॉपिक का रिलेटेड हम वीडियो नहीं डाल पाए हैं, टॉपिक मेरा छूट गया है, तो आपको बता दें कि इसमें हम आपको chemical bonding के बारे में समझाएंगे और आपको वैलेंसी के बारे में बताएंगे। तो चलिए chemical bonding के बारे में समझते हैं कि what is chemical bonding, chemical bonding का यूज क्या है, chemical bonding क्या होता है, इसे समझते हैं। तो देखिए, chemical bonding एक टाइप का क्या है, अट्रैक्टिव फोर्स है। यह क्या है, एक अट्रैक्टिव फोर्स है जो कि क्या करता है, आपको एटम आयंस को क्या कर सकता है, एक साथ किसी भी केमिकल स्पीसीज में क्या कर सकता है, एक साथ क्या करता है, एक साथ कंबाइन करके रखता है, क्या कर सकता है, एक साथ होल्ड करके रखता है। केमिकल बॉन्ड एक अट्रैक्टिव फोर्स है जो कि किसी भी कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल जैसे एटम आयंस को किसी भी डिफरेंट केमिकल स्पीसीज में एक साथ क्या करता है, अटैच करके रखता है, होल्ड करके रख सकता है। क्या कर सकता है, उसके बीच में, उसके बीच में जो फोर्स लगते हैं किसी भी केमिकल स्पीसीज में एटम मॉलिक्यूल जो उसके अंदर प्रेजेंट होते हैं उनके बीच में जो फोर्स लगते हैं उन सभी फोर्स के से उन सभी फोर्स के साथ क्या करता है, ये केमिकल बॉन्ड क्या करता है, उसको अट्रैक्ट करता है। और वो जो फोर्स आपके लगते हैं वही आपके कह सकते हैं आप chemical bonding होता है। डिफरेंट टाइप्स ऑफ आपके केमिकल स्पीसीज देखे गए हैं, उनमें अलग अलग टाइप्स ऑफ बॉन्डिंग प्रेजेंट होते हैं। ठीक है, आपको जैसे chemical bonding में आपके डिफरेंट टाइप्स ऑफ बॉन्डिंग जैसे बता दें आपको covalent bonding, coordinate bonding, electrovalent और आयनिक बॉन्डिंग, बहुत सारे टाइप्स ऑफ बॉन्डिंग प्रेजेंट है। डिफरेंट केमिकल स्पीसीज में अलग अलग types of force of attraction लगते हैं, उन सभी फोर्स ऑफ अट्रैक्शन को अलग अलग नाम दिया गया है। तो इसी चीज़ को हम यहाँ पे chemical bonding में पढ़ेंगे। और ये आपका chemical bonding ये क्यों यूज होता है, आपको किसी भी कंपाउंड को, किसी भी कंपाउंड को, किसी मॉलिक्यूल को फॉर्म करने समय आपको क्या करना पड़ता है, उसको या तो आयनिक बॉन्ड से क्या करना पड़ता है, जोड़ना पड़ता है, या फिर आपको कोवेलेंट बॉन्ड से जोड़ना पड़ता है। और उस जोड़ने के लिए हमें क्या करना पड़ता है, मान लेते हैं अगर कोई भी कंपाउंड हमें चाहिए, दो एलिमेंट या दो से ज़्यादा एलिमेंट को हमें जोड़ना है, तो हम क्या करेंगे, उसको जोड़ने के लिए कुछ तो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन उसके बीच लगाएंगे। तो इसी फोर्स ऑफ अट्रैक्शन लगाने के लिए हम chemical bonding चैप्टर को पढ़ते हैं कि हम कैसे जानेंगे कि किन किन मॉलिक्यूल के बीच में क्या क्या फोर्सेस लगते हैं, ठीक है। तो ये आपका chemical bonding के रिगार्डिंग डिफिनीशन था। आपको chemical bonding के रिगार्डिंग डिफिनीशन आपको इतने अच्छे से समझा दिए हैं कि आप किसी को भी बताइएगा। ये क्या है, एक टाइप का फोर्स है जो कि डिफरेंट कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल जैसे एटम आयंस के बीच में लगता है। और क्या होता है, डिफरेंट एटम्स आयन को क्या करता है, किसी भी केमिकल स्पेसीज में chemical bonding एक टाइप का फोर्स है जो कि किसी भी कंस्टिट्यूएंट पार्टिकल एटम आयन को क्या करता है, किसी भी केमिकल स्पेसीज में अटैच करके रखता है, एक साथ बॉन्ड करके रखता है, और उसे हम क्या कहते हैं, chemical bonding कहते हैं या फिर केमिकल बॉन्ड कहते हैं। आपका दूसरा पॉइंट है during the formation of chemical bond. Chemical bond के फॉर्मेशन के दौरान एनर्जी क्या होता है आपका, रिलीज होता है। During the formation of chemical bond energy क्या होता है, रिलीज होता है। आपको यहाँ पे दिख रहा होगा क्या होता है, जैसे आपका किसी भी दो भी कंपाउंड के बीच, दो भी एलिमेंट के बीच, किसी भी दो एलिमेंट के बीच अगर आपका बॉन्डिंग प्रेजेंट होता है, केमिकल बॉन्ड होता है, तो वो क्या होता है, वहाँ से कुछ सम अमाउंट ऑफ एनर्जी क्या होता है, रिलीज होता है। क्या होता है, अमाउंट ऑफ एनर्जी रिलीज होता है। आपको बता दें कि कोई भी अगर मॉलिक्यूल या फिर कोई भी कंपाउंड्स फॉर्म होगा तो उसके बीच बॉन्ड लगेगा ही, अट्रैक्टिव फोर्स लगेगा ही, तो कुछ किसी भी टाइप्स के उसके अंदर केमिकल बॉन्ड प्रेजेंट होगा ही। और जैसे कोई कंपाउंड फॉर्म होगा, जैसे भी उसके बीच के अंदर केमिकल बॉन्ड लगेगा, तो वहाँ पे क्या होगा, एक सम अमाउंट ऑफ एनर्जी को वहाँ पे रिलीज करते हुए देखा जाता है, ठीक है। तो चलिए आपको बता दें, यहाँ पे कुछ आपके ये फिगर दिए हुए हैं। क्या है ये आपका फिगर दिया हुआ है। ये फिगर में बताया जा रहा है कि देखिए ये क्या है, एक बॉन्ड है, ये सॉरी ये क्या है, एक एटम है, ये क्या है, एक एटम है, एक दूसरे एटम से ये क्या है, अटैच्ड है। देखिए ये एक एटम क्या होता है, दूसरे एटम से अटैच है, ये एक एटम क्या है, दूसरे एटम से अटैच है, सभी क्या है आपस में एक दूसरे दूसरे एटम से अटैच्ड है, ठीक है। तो इस टाइप से क्या किया जाता है, आपको different types of chemical bonding, different types of bond इसके अंदर किसी कंपाउंड के अंदर देखा जाता है। हम आपको समझाएंगे आगे different types of chemical bonding के बारे में। तो ये आपका क्या था, इसके रिगार्डिंग इंट्रोडक्शन था केमिकल बॉन्ड का। नेक्स्ट क्या है हमारा, वैलेंसी के बारे में समझेंगे कि व्हाट इज वैलेंसी, वैलेंसी क्या होता है। देखिए वैलेंसी होता है capacity of element to form chemical bond. किसी भी केमिकल बॉन्ड का फॉर्म करने का जो कैपेसिटी होता है कि कोई भी एलिमेंट, कोई भी एलिमेंट कितना केमिकल बॉन्ड प्रेजेंट कर, फॉर्म कर सकता है। यानी यहाँ पे इस फिगर में आप देख रहे होंगे, क्या देख रहे होंगे कि एक कंपाउंड है, ये कंपाउंड है, एक इससे कंपाउंड जुड़ा हुआ है, या फिर ये कंपाउंड है, एक इससे जुड़ा हुआ है, दो इससे जुड़ा हुआ है, एक इससे जुड़ा हुआ है, फिर इधर एक जुड़ा हुआ है। तो यही आपका जो कंबाइनिंग कैपेसिटी होता है वो कितने अदर एलिमेंट से एक एलिमेंट जुड़ सकते हैं, वही आपका वैलेंसी होता है। इसको और अदर तरीके से डिफाइन किया गया है, the valency of element in the combining capacity of element. Valency क्या होता है, किसी भी एलिमेंट का वैलेंसी होता है उसके कंबाइनिंग कैपेसिटी ऑफ उसका कितना दूसरे अदर एलिमेंट से वो कंबाइन कर सकता है। सिंपली कहें तो वैलेंसी आपके कंबाइनिंग कैपेसिटी बताता है किसी भी एलिमेंट का।
यहाँ पे आपको वैलेंसी ऑफ एलिमेंट्स कुछ दिख रहा होगा, जैसे आपको एच सी एल दिख रहा है, हाइड्रोक्लोरिक एसिड। यहाँ पे आपको दिख रहा है कि एक हाइड्रोजन या फिर कहे एक क्लोरीन एक हाइड्रोजन से यहाँ पे चिपका हुआ है या फिर कहें उसके अंदर बॉन्डेड है। यहाँ पे दिख रहा होगा दूसरे ऑप्शन में एच टू ओ, यहाँ पे एक ऑक्सीजन से दो हाइड्रोजन जुड़ा हुआ है। तो आपका जो दिख रहा होगा यहाँ पे क्या दिख रहा होगा आपको कि कंबाइनिंग कैपेसिटी ऑक्सीजन का क्या है, दो हाइड्रोजन जैसे एटम को क्या कर सकता है, आपस में अटैच कर सकता है, ठीक है। तो इसी टाइप से क्या करते हैं, हर एक एटम्स का अपना कंबाइनिंग कैपेसिटी होता है कि वो कितने अदर एटम से कंबाइन कर सके। इसी तरह यहाँ एन एच थ्री का है, एक नाइट्रोजन तीन हाइड्रोजन से जुड़ा हुआ है। सिमिलरली यहाँ पे क्या है, कार्बन है, एक कार्बन चार हाइड्रोजन से जुड़ा हुआ है। तो इसी टाइप्स के अलग अलग एलिमेंट्स के अपने अपने कंबाइनिंग कैपेसिटी होते हैं, तो इसी को हम वैलेंसी कहते हैं। नेक्स्ट पॉइंट क्या है हमारा वैलेंसी में, the valency of element decided the number of other atom which can combine with one atom of the element. यानी यही पॉइंट जो भी अभी हम बताएं आपको कि वैलेंसी ऑफ एलिमेंट, किसी भी एलिमेंट का वैलेंसी हमें बताता है कि कोई भी एक एटम कितने अदर एटम से वो कंबाइन कर सकता है, कोई भी एक एटम, कोई भी एक एटम कितने अदर एटम से वो कंबाइन कर सकता है, ठीक है। आपके लिए यहाँ पे एक एग्जाम्पल दिया गया हुआ है कि एग्जाम्पल में कहा जा रहा है कि the valency of carbon is four, carbon का वैलेंसी फोर होता है, ठीक है, कार्बन का वैलेंसी फोर होता है, यानी वो अपने साथ चार क्या कर सकता है, किसी अदर अदर हाइड्रोजन एटम को क्या कर सकता है, अटैच कर सकता है। तो यहाँ पे लिखा हुआ है the valency of carbon is four, carbon का वैलेंसी चार होता है, फोर होता है। और बता दें आपको एंड हाइड्रोजन का जो वैलेंसी होता है, हाइड्रोजन का वैलेंसी कितना होता है, वन होता है, हाइड्रोजन का वैलेंसी वन होता है, कार्बन का वैलेंसी फोर होता है। इन सभी पॉइंट्स को आप याद करते चलिए। तो इसके बाद क्या कहा जा रहा है आपको कि so one atom of carbon can combine with four atom of hydrogen, यानी एक एटम ऑफ कार्बन, कार्बन का एक एटम चार क्या करते हैं, चार एटम ऑफ हाइड्रोजन से कंबाइन करते हैं और कंबाइन करने के बाद जो मॉलिक्यूल फॉर्म करते हैं उसे हम उसे क्या कहते हैं, उसे मीथेन कहते हैं। और उसका फार्मूला होता है केमिकल फार्मूला सी एच फोर, यानी एक कार्बन चार हाइड्रोजन के साथ कंबाइन कर रहा है। कैसे कंबाइन कर रहा है यहाँ पे दिखाया गया है, इसको हम बताएंगे। तो इस, इस एग्जाम्पल को अगर आपको समझाएं तो इस एग्जाम्पल को आपको सीधे सीधे समझाएं तो आपको इससे पहले भी हम बताए थे सिमिलरली एक ही यही चीज़ आपको बताए थे कि एक कोई भी एलिमेंट वो उसका कैपेसिटी होता है वैलेंसी, वैलेंसी क्या बताता है, किसी भी एलिमेंट का कैपेसिटी के बारे में बताता है कि वो कितने अदर एलिमेंट से कंबाइन करें। जैसे यहाँ एक कार्बन है, एक कंपाउंड के सॉरी एक कार्बन है यहाँ पे एलिमेंट, वो चार हाइड्रोजन से कंबाइन करता है, ठीक है। तो उसका वैलेंसी कितना हो गया, चार हो गया, वैलेंसी चार हो गया कार्बन का, और हाइड्रोजन का वैलेंसी कितना हो गया, वन हो गया। चलिए आपको बता दें, और ये कंबाइन करके एक मॉलिक्यूल कंपाउंड मॉलिक्यूल बनाने के लिए ही आपको बॉन्डिंग का यूज पड़ता है। तो ये मॉलिक्यूल बना रहा है, उसका नाम मीथेन होता है और मीथेन का फॉर्मूला होता है सी एच फोर होता है। देखिए यहाँ एलिमेंट लिखे हैं, यहाँ पे हम वैलेंसी को लिखे हैं, एलिमेंट यहाँ पे वैलेंसी लिखे हैं। एलिमेंट में आपका एक कार्बन है, दूसरा एलिमेंट क्या है, एक हाइड्रोजन है। कार्बन का वैलेंसी क्या होता है, चार होता है, और आपका हाइड्रोजन का वैलेंसी कितना होता है, वन होता है। कार्बन का वैलेंसी चार होता है और आपके हाइड्रोजन का वैलेंसी वन होता है। इन सभी चीज़ को याद करते चलिए, हम दो दो बार बोल रहे हैं ताकि आपको याद हो जाए।
तो देखिए आपको यहाँ पे दिख रहा होगा कि कार्बन का होता है, क्या होता है, कार्बन का जो वैलेंसी होता है, जो है सॉरी जो हाइड्रोजन का वैलेंसी होता है वो कार्बन के पास चला जाता है, और हाइड्रोजन का और जो कार्बन का वैलेंसी होता है वो हाइड्रोजन के पास चला जाता है। सॉरी क्या बोल रहे हैं हम, उल्टा बोल दिए। जो आपका हाइड्रोजन का वैलेंसी होता है वो कार्बन के पास चला जाता है और जो कार्बन का वैलेंसी होता है वो आपका हाइड्रोजन के पास चला जाता है, यानी क्रॉस मल्टीप्लिकेशन होता है। यानी जो भी आपके वैलेंसी होंगे, जैसे मान लेते हैं यहाँ कार्बन है और यहाँ क्या हाइड्रोजन है, कार्बन का वैलेंसी चार और हाइड्रोजन का वैलेंसी वन, तो हाइड्रोजन का वैलेंसी कार्बन के पास चला जाएगा और कार्बन का वैलेंसी हाइड्रोजन के पास चला जाएगा। तो क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो सी वन हो जाएगा और एच के साथ फोर हो जाएगा, तो इसे एक साथ लिखेंगे अच्छे से तो सी एच फोर हो जाएगा, ठीक है। तो ऐसे क्या करता है आपको कोई भी कंपाउंड बनता है। तो अगर आपको वैलेंसी सभी के याद है तो लगभग आप कंपाउंड फॉर्म कर पाइएगा, ठीक है, लगभग फॉर्म कर पाइएगा, पूरा नहीं फॉर्म कर पाइएगा, ठीक है। और आपको लगभग ही जाना है, पूरा आपको हर एक कंपाउंड के बारे में तो जानना नहीं है, आपके सिलेबस में बेसिक ही है chemical bonding का। Chemical bonding लगभग एक दो महीना का चैप्टर है, उससे भी ज़्यादा लग जाता है अगर आप इसे अच्छे से पढ़ेंगे। तो देखिए इसी तरह यहाँ पे क्या दिखाया जा रहा है, एक कार्बन है चार हाइड्रोजन से कनेक्टेड है, तो ये क्या हो गया, एक कंपाउंड बना रहा है जिसका नाम होता है सी एच फोर और इसे कहते हैं मीथेन। क्या कहते हैं, मीथेन कहते हैं। चलिए वैलेंसी ऑफ मेटल, किसी भी मेटल का, मेटल कहने का मतलब जैसे जो भी आपके मेटल्स हैं, आप पीरियोडिक टेबल, हमने जब पीरियोडिक क्लासिफिकेशन ऑफ एलिमेंट्स पढ़ाया था तो उसमें आपको हमने बताया था कि इस, ये जो आपके एस ब्लॉक के एलिमेंट होते हैं वो क्या होते हैं, जनरली मेटल्स होते हैं, सभी मेटल्स होते हैं, और आपके पी ब्लॉक एलिमेंट्स में metals, non metals, metal white सभी प्रेजेंट होते हैं। तो जो जितने भी आपके मेटल्स होंगे, जो भी जो भी ब्लॉक में, जिस भी जिस भी ब्लॉक में आपके जितने भी मेटल्स होंगे, उनका वैलेंसी अगर आपके बारे में बताया तो उनका वैलेंसी होगा number of valence electron in its atom, यानी उनके आउटर मोस्ट सेल पे। वैलेंस इलेक्ट्रॉन कहने का मतलब आउटर मोस्ट सेल, यानी मान लेते हैं कोई आपका जो एटम है इसके पास तीन सेल है, तो ये जो इसका आउटर मोस्ट सेल होगा, इस आउटर मोस्ट सेल पे जितने number of electrons, number of electrons present होंगे वही क्या होगा आपका वैलेंसी होगा। क्या होगा, वही आपका वैलेंसी होगा। जैसे सोडियम की बात करें, सोडियम, सोडियम का एटॉमिक नंबर ग्यारह होता है और इसे हम लिखेंगे अच्छे से, इसके मतलब एटॉमिक, इसके जो इलेक्ट्रॉनिक कन्फिगरेशन को लिखेंगे तो हम लिखेंगे दो आठ एक, ये सिंपल इलेक्ट्रॉनिक कन्फिगरेशन है। और इसे आप, आप जो आपके हमने पढ़ाया था electronic configuration one S two two S two करके टर्म में, उनके ऑर्बिटल्स, ऑर्बिटल्स के टर्म में लिखेंगे तो देखिए वहाँ से भी आपको वही चीज़ आएगा। देखिए जैसे यहाँ लिख देते हैं one S two, two S two, two P six, three S two, देखिए छः सात आठ नौ दस, और यहाँ थ्री एस टू नहीं होकर थ्री एस वन होगा, ठीक है, थ्री एस वन होगा। तो देखिए आपका outer most shell, outer most shell कहने का मतलब पहला एक वन सेल, दूसरा दो सेल, सॉरी टू सेल, दो सेल कर रहे हैं, टू सेल, और तीसरा क्या आपका थ्री सेल, क्या है थ्री सेल। तो आपका जो लास्ट सेल है वो क्या है, थ्री सेल है, यही आपका लास्ट सेल है। और लास्ट सेल में कितने इलेक्ट्रॉन्स प्रेजेंट है, वन इलेक्ट्रॉन्स प्रेजेंट है। देखिए एस पे कितना है, एक इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट है, लास्ट में वन इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट है, तो आपका वैलेंसी कितना हो जाएगा सोडियम का, वन हो जाएगा। इसी तरह जितने भी मेटल्स होंगे, जैसे इससे आपको दिखा दें हम इससे कि किसी भी एलिमेंट को उसके इलेक्ट्रॉनिक कन्फिगरेशन को हम इस तरह भी लिख सकते हैं, दो आठ एक करके, दो आठ आठ, दो आठ आठ, अठारह, बत्तीस, ये सब पढ़े होंगे आप। हम ये सभी चीज़ को हमने पढ़ाया अपने पीरियोडिक क्लासिफिकेशन ऑफ एलिमेंट्स में, आप वहाँ से जाके इसे पढ़ सकते हैं। तो देखिए दो आठ एक में क्या है, लास्ट इलेक्ट्रॉन जो है आपका एक है, वो की क्या, वो क्या हो रहा है आपके लास्ट सेल में जा रहा है, कहाँ, कहाँ जा रहे हैं, लास्ट सेल में जा रहे हैं। तो यहाँ से क्या पता चला आपका सोडियम का वैलेंसी कितना हो गया, वन हो गया। कितना हो गया बताइए, सोडियम का वैलेंसी वन हो गया। तो आपको सिंपली समझाएं तो वैलेंसी ऑफ मेटल, मेटल का वैलेंसी होता है उस मेटल के आउटर मोस्ट सेल में जितने नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स प्रेजेंट हो वही उसका कितना हो जाएगा, उसका क्या हो जाएगा, वैलेंसी हो जाएगा, ठीक है। और वहीं पे अगर नॉन मेटल्स की बात करें तो नॉन मेटल्स में क्या होता है कि जितने भी नंबर ऑफ एटम्स प्रेजेंट होते हैं, सॉरी जितने भी नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स प्रेजेंट होते हैं उसके आउटर मोस्ट सेल में क्या करते हैं, उसमें से क्या करते हैं, एट माइनस कर देते हैं, यानी एट माइनस आठ माइनस जितने नंबर ऑफ वैलेंस इलेक्ट्रॉन, आठ माइनस क्या होते हैं, वैलेंस इलेक्ट्रॉन, वैलेंस इलेक्ट्रॉन यानी आठ माइनस क्या करते हैं, जितने number of valence electron present होंगे उसके क्या होंगे आउटर मोस्ट सेल में, उसे क्या कहेंगे हम, उसके वैलेंसी कहेंगे उस नॉन मेटल्स के। जैसे आपको बता दें कि पी ब्लॉक्स में जनरली नॉन मेटल्स को देखे जाते हैं, पी ब्लॉक्स, पी ब्लॉक्स में ज़्यादातर नॉन मेटल होते हैं। तो आपको बता दें कि जैसे आपके क्लोरीन, जैसे आपके हेलोजन्स है सेवनटीन नंबर ग्रुप के, chlorine, fluorine, fluorine, chlorine, bromine, iodine, ये सब क्या है, नॉन मेटल्स है। क्या है ये सब, क्या है, नॉन मेटल्स है। इनके अगर आपको इलेक्ट्रॉनिक कन्फिगरेशन निकालना पड़े या फिर और भी बहुत सारे अदर नॉन मेटल्स के इलेक्ट्रॉनिक कन्फिगरेशन आपको निकालना पड़े तो आपको क्या करना होगा कि आपके जो वैलेंस इलेक्ट्रॉन होंगे, यानी उस एलिमेंट के उस, उस एलिमेंट के जो आउटर मोस्ट सेल में जितने इलेक्ट्रॉन्स प्रेजेंट होंगे उसमें से क्या करना पड़ेगा, आठ को घटा देना पड़ेगा, यानी eight minus number of valence electrons present in that element, ठीक है। देखिए क्लोरीन की अगर बात करें तो क्लोरीन को हम इलेक्ट्रॉनिक कन्फिगरेशन लिखते हैं दो आठ सात, आप one S two two S two करके भी लिख सकते हैं, वहाँ से भी आपको एक ही आएगा। तो यहाँ पे आपको दिख रहा होगा कि आउटर मोस्ट सेल में सात इलेक्ट्रॉन है, कितने इलेक्ट्रॉन है, आउटर मोस्ट सेल में सात इलेक्ट्रॉन है, तो आपका वैलेंसी कितना हो जाएगा, वैलेंसी कितना हो जाएगा बताइए, एट माइनस सेवन कर देंगे, आउटर मोस्ट सेल में जो इलेक्ट्रॉन होंगे उसमें से आठ को घटा देंगे तो आठ में से सात दिया तो वन हो जाएगा, क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा। तो आपका वैलेंसी कितना हो जाएगा, वैलेंसी कितना हो जाएगा, वन हो जाएगा क्लोरीन का। तो यहाँ पे दिखा गया है कि valency of chlorine equal to eight minus क्या होते हैं, सेवन, जो कि आउटरमोस्ट सेल है ये, और ये क्या है, आठ को घटाया जा रहे हैं और इक्वल टू कितना आ जा रहा है, वन आ जा रहा है, यही इसका वैलेंसी है। यहाँ पे एट माइनस हो गया, यहाँ पे छूट गया है तो लिख लीजिएगा, यहाँ पे आपको यहाँ पे तो दिख ही रहा होगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट आगे पॉइंट की ओर बढ़ते हैं। Some important element and their valency are as follows. कुछ इंपॉर्टेंट एलिमेंट्स के वैलेंसीज हम यहाँ पे लिख दिए हैं। इन, अगर इन सभी वैलेंसीज को अगर आप याद करते हैं तो लगभग आपके एग्जाम में वैलेंसीज आपके कवर हो जाएंगे। लेकिन आपको हमने जब इलेक्ट्रॉनिक जब पीरियोडिक क्लासिफिकेशन बता रहे थे तो उसमें सभी एलिमेंट्स के जनरल इलेक्ट्रॉनिक कन्फिग्रेशन साथ ही साथ उनके इलेक्ट्रॉनिक कन्फिग्रेशन को भी हमने बताया था। वहाँ से आप आसानी से समझ पाइएगा कि किनके पास वैलेंस इलेक्ट्रॉन में कितना इलेक्ट्रॉन है। अगर आप किसी भी एलिमेंट के इलेक्ट्रॉनिक कन्फिग्रेशन को लिख पाते हैं तो आप उसके वैलेंसी को भी निकाल पाइएगा। लेकिन यहाँ पे कुछ आपके वैलेंसी दिए गए हुए हैं, इन सभी वैलेंसी को अगर आप याद कर लेते हैं तो आपके लिए बहुत ही ये आसान हो जाएगा वैलेंसी का फंडा, ठीक है। चलिए आपको फर्स्ट में लिखा गया हुआ है hydrogen, chlorine, bromine, iodine, copper. Copper क्या है, अस वाला, कॉपर यानी cuprous, C U P R O U S, cuprous, C U P U, C U P R O U S, cuprous जो होते हैं इसमें क्या होता है, प्लस वन चार्ज होता है। यानी यहाँ पे लिखा गया हुआ है, यहाँ पे लिखा गया हुआ है, क्या लिखा गया है, जो आपका हाइड्रोजन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन जो है और ये क्यूप्रस का सी यू का है, अस वाला है, सी यू का अस वाला, याद रखिए सी यू का अस वाला, सी यू का इक वाला, यानी C U P, R I C cupric अलग होता है, क्यूप्रस अलग होता है, ठीक है। हम दोनों के बारे में बताएंगे अभी आपको। तो हाइड्रोजन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन और क्यूप्रस क्या होता है, वो क्या होते हैं, मोनोवैलेंट होते हैं, जिनके पास वैलेंसी वन होता है। Similarly oxygen, sulphur, magnesium, calcium, zinc और आयरन अस वाला, आयरन अस वाला, देखिए अस वाला इसका क्या होता है, और क्यू, क्यूपर इक वाला, क्यूप्रिक और ferrous, ferrous F E R O U S ferrous और F E R I C ferric, दोनों क्या होते हैं, अलग होते हैं, ठीक है। तो फेरस वाला याद रखिए, यहाँ पे सभी लिखा हुआ है आपको, इन सभी चीज़ में आपको क्या करता है, एग्जाम में क्वेश्चंस पूछ देता है, क्या करता है आपको कंफ्यूज करने के लिए फेरस फेरिक करके पूछ देता है कितना चार्ज होता है, ठीक है, उनके पास। तो अस वाला जो आयरन होते हैं और ईक वाले जो कॉपर होते हैं और आपके पास लीड होता है, कोबाल्ट होता है, निकल होता है, इनके पास क्या होता है, डाइवेलेंट वैलेंसी होता है, यानी इनके पास वैलेंसी टू होता है। कितना होता है इनके वैलेंसी, टू वैलेंसी होते हैं। इसी तरह nitrogen, phosphorus, aluminium, chlorine, bromine, E T C, इनके पास क्या होते हैं, ट्राईवेलेंट होते हैं, ये इनके पास वैलेंसी थ्री होता है। ये सभी आपको याद रखना है, आपको बता दें इन सभी को आपको याद रखना है, इनको नोट करते चलिए कॉपी में, या फिर आप याद रखिए एक बार में, ठीक है। एक बार में नहीं, आप दो बार लेक्चर देखिए, समझ में नहीं आ रहा है, कोई भी प्रॉब्लम हो रहा है जरूर पूछिए आप। इसको कॉपी में नोट करते चलिए ताकि आपको एक अच्छा सा कॉपी बन जाए और आप उसे याद कर सकें अच्छे से। फिर क्या आपका कार्बन है, सिलिकॉन है, ईटीसी क्या है, टेट्रावेलेंट, क्या है, टेट्रावेलेंट, यानी जिनके पास वैलेंसी चार होंगे। कार्बन, सिलिकॉन, जर्मेनियम, कार्बन के ग्रुप में जितने आएंगे ना, carbon, silicon, carbon, silicon, germanium, S N, ये सब क्या है, ये सब क्या है आपके वैलेंसी, ज़्यादातर उनके वैलेंसी चार देखे जाते हैं। क्या देखे जाते हैं, चार देखे जाते हैं, ठीक है। तो इसको याद कर लीजिए आप, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपके वैलेंसी। चलिए ये हमारा क्या है, नोट है कुछ वैलेंसी के रिगार्डिंग। इसमें बताया जा रहा है कि सम एलिमेंट्स, एग्जांपल कुछ एलिमेंट्स जैसे कॉपर और आयरन क्या करते हैं, एग्जिबिट करते हैं, यानी रखते हैं आपस में मोर देन वन वैलेंसी, एक से ज़्यादा वैलेंसी को। कार्बन और आयरन क्या होते हैं, एक से ज़्यादा वैलेंसी को वो क्या करते हैं, रखते हैं, एग्जिबिट करते हैं। जैसे आपको बता दें कि कॉपर और मरकरी, सीधे क्या लिखा हुआ है यहाँ पे, कॉपर सी यू और एच जी क्या लिखा हुआ है, मरकरी। कॉपर और मरकरी क्या करते हैं, प्लस वन एग्जिस्ट करते हैं एंड प्लस टू एग्जिस्ट करते हैं वैलेंसीज को, ठीक है। कॉपर और मरकरी प्लस वन और प्लस टू वैलेंसी को एग्जिस्ट करते हैं। यहाँ पे लिख देते हैं कॉपर एंड मरकरी क्या करते हैं, plus one and plus two valency क्या करते हैं, वो एग्जिस्ट करते हैं। उनके पास प्लस वन और प्लस टू वैलेंसी होता है। और आयरन के पास क्या होता है, plus two and plus three valency होता है। और आपको बता दें कि कॉपर का प्लस वन कब होता है, जब वो अस के फॉर्म में होता है। चलिए मार्कर चेंज करते हैं थोड़ा। क्या होता है, कार्बन का वैलेंसी अस कब होता है, जब वो क्या होता है, सॉरी प्लस वन कब होता है, जब वो कॉपरस क्यूप्रस के फॉर्म में होता है, C U P R O U S cuprous के फॉर्म में होता है। और प्लस टू कब होता है, जब वो C U P R I C cupric, या तो कहें इसको इक के फॉर्म में होता है, ठीक है, इक के फॉर्म में होता है। आई सी क्या होता है, इक के फॉर्म में होता है। सिमिलरली आपके आयरन के प्लस टू वैलेंसी कब होते हैं, जब वो अस के फॉर्म में होता है, और प्लस थ्री कब होता है, जब वो इक के फॉर्म में होता है। तो ये आपको याद रखना है, आपको कब अस होता है, अस में कितना चार्ज होता है, इक में कितना चार्ज होता है। तो चलिए ये पॉइंट था, ये आपका लेक्चर था, केमिकल बॉन्ड का लेक्चर फर्स्ट था। ये केमिकल बॉन्ड का कुछ आपका कहे तो इंट्रोडक्शन था और आपका इसमें कुछ वैलेंसी के बारे में बताया गया है। नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में आपको electronic theory of chemical bonding के बारे में बताया जाएगा, यानी ऑक्टेट रूल क्यों लिया गया, किन के द्वारा दिया गया, इन सभी को बताया जाएगा और आपको कुछ टाइप्स ऑफ केमिकल बॉन्ड के बारे में बताया जाएगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो को यहीं तक रखते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा होगा, वीडियो से कुछ अगर आप सीखे होंगे तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, दोस्तों में जरूर शेयर कीजिएगा और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके जाइएगा। फिर मिलेंगे अच्छे वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।